इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास नाइन क्लास नाइन मैट्स का चैप्टर नंबर वन नंबर सिस्टम जो आरे सगरवाल के एम सी क्यूज है वह हम यहां पर डिसक्स करने वाले हैं तो सबसे पहला क्वेशन यहां पर लिखा हुआ है विच आप दे फॉलोंग इस नंबर है और oud 3 इंका लेंगे तो वह भी होता है तो पहले तीन ऑप्ष्णल एर्ष्णल है फॉर्थ ऑप्षन लिखा हुआ है जीरो यह हमारा होगा रैशनल नंबर ठीक हम क्वेश्चन देखते जाएंगे साथ में उसका कॉंसेट भी समझते जाएंगे साढन को ऐसा लिखा हुआ है अर रैशन नंबर बित्विट्वेटं ट्रीएं ठीक तो मैंनेसली ठीक है कर चला जाए। मैंना सरी फॉइंट फॉइंट सि लिखाओ है जो अप्शेन लिका यह वो भी माइनस 3.4 यह भी माइनस 3 के बाहर चला जाएगा ऑप्शन डी यहां पर इर्रैशनल नंबर है क्योंकि आप देख सकते हो यहां पे लिखा हुआ है वन जीरो फिर डबल जीरो फिर ट्रिपल जीरो मतलब हर बार नया नंबर आ रहा है और आंसर भी नहीं रहा है तो यह सारे ऑ प्रिंट 2 by 3 and 5 by 3 मतलब 2 by 3 और 5 by 3 के बीच में हमें निकालना है तो ऑप्शन डी पहले ही कैंसल हो जाएगा क्योंकि इन्होंने प्रूबाइट लिखा हुआ है तो वाइटरी और 5 रिके बीच में निकालना है तो तो बाइटरी नंबर नहीं आना चाहिए तो ऑप्शन डी होगे तो वह पॉइंट 6 समसिंग आएगा 5 by 3 का भी आपका जो आंसर आएगा वह वन पॉइंट समसिंग आएगा और ऑप्शन बी में यहां पर लिखा हुआ है तो इन दोनों के बीच में नहीं आएगा तो ऑप्शन बी भी हमारे यहां पर कैंसल हो गया है अभी हमारा यह ओप्शन से एक आपर आने वाला है तो दोनोके डिनोनेटर सिक्स है और तो हमारी नमपर है उसके बीनोमीनेटर सिक कर करेंगे तो आंसर आएगा पोड़ा जबए इन दोनों की बीच में रेशनल नमबर अगर पता लगा ना है तो पूर के बाद सीधा नमबर आएगा पाइवाई जिस आप सब्सक्राइब सकते हो एट बाइज सकते हो एट वाइज लिग सकते और नाइन बाइस प्र यह सारे नंबर और यहां पर हमारा option सी होगा वाधर करेक्ट यहां पर हमारा option सी हो जाएगा करेक्ट तो थर्ड को थाड़ चुन से और वाला लोगेशन नमबर फाई विच ओफ द फॉलोइंग इस रेशनल नमबर तो अंडरूट में अगर प्राइम नमबर होगा तो वह रेशनल नमबर होगा यह चीज़ हमने अगर आप देखोगे तो पॉइंट के बाद लिखा हुआ है और यहां पर पीछे डॉट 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 लिखा हुए मतलब यह तर्मिनिक नहीं होने वाला तो यह ऑप्षण डी वी हमारा एक रैशनल है ऑप्षण सी हमारा होगा रैशनल नमबर क्योंकि अंडरूट का अंसर होता है, क्व्वक्त है तो ओफ्षण सी हमारे यहाँ पर एक रैशनल नमबर का हाँ पाठ होता है हमने एक नाहीं ऑ्लोड डाउग्रम क्या बोलता है ? सब्सक्राइब सबस्क्राइब頻道 होल नंबर और की ओपर अघिका बड़ नंबर अब गडर तो यह और इसंटल नंबर साइसें मया नंबर और साइट में इसम この उन कुछ और में ऑजब देंगे बाइड़ ओब जाएगा हमारा स्य नंबर का ही पार्ट है तो इसमें ऑप्शन दी आएगा परेक्ट आंसर को क्वेशन नंबर सेवन बेट्विन एनी टू रेशन नंबर अगर हमाई पाल दो रेशन नंबर है तो उन दोनों के बीच में इन पाइटली मैंनी रेशनल नंबर पॉसिबल है अगर ऐसा कोई बीच में रेशनल नंबर फाइंड करो तो अगर मैं यहां पर डिनोमेनेटर में थाउजन थाउजन मुल्टिप्लाइब कर दो तो मेरे पास एक वाला कुशंड़ दीर मृप्र संट्र मेरे स्वर चेंड कर सल के अंस ciudadनल बर का औम स में आंज हो सकता है रैशनल का ओसली मैं वो सकता है सिमोल में दीघल या तो फिर नौन तर्मिनेटिंग नौन तर्मिनेटिग एन करीटिंस तो यहां पे ओप्शन भी खरेक्ट लग रहा है एन्होंनों लिखा यहां सभी आंसर वह अखर तर्मीनेंटींग नहीं तो उतीन सर्फ चैसे रीप्रेजेंट होने वाला ऐस्नल नमबर डिप्रेजेंट होने तो उप्शनीppe होगा हमारा यांत पर पर करेruption तो तीगे नाइन वाला दडेसिमल रिप्रेजंटेशन आप एरेशनल नंबर अगर एरेशनल नंबर है तो पहली बात तो यह कि वो टर्मिनेट नहीं होने वाला है तो हम लिखेंगे नौन टर्मिनेटिंग और रिपिट भी नहीं होगा हर बार नया नंबर आयेगा यह पॉइंट के बाद हर बार नया नंबर आएगा मतलब कुछ पैठन हमने दिखाए देगा और रिपिट भी नहीं होगा टर्मिनेट भी नहीं होगा मतलब यह लगा option D यहां पर correct answer नाइदर टर्मिनेटिंग नौर प्रिपिटिंग ओके इसा नमबर टैन यहां पर लिखा हुआ है डेस्टिमल एक्सपंशन डैट अट्रेशन नमबर टैन नोट चार ओप्ष्ण यहां पर गिवन है उसमें से बताना है कि कौन सा ओप्ष्ण डैसल नमबर नहीं है यह एसा लगा होगा मतलब यह भी रिपिटिंग है यह रिपिटिंग भी हमारा रिशनल नमबर के अंदर ही आएगा यहां पर भी रिपिटिंग होने वाला है सिर्फ ऑप्षण डी यहां पर है जो डैसल नमबर नहीं होगा तो क्या देख सकते हो यहां पर पॉइंट के बाद 50 बसक्राइब द्वी ने वाला है और यहीं हमें पूछाए कि 4 option में नहीं है तो option बी हमारा राशनल नमबर नहीं को कर दो सबसे पहला यहां पर है यह तो रिपीटिंग होते जा रहा है रिपीटिंग मतलब रिपीटिंग भी रिशनल नमबर के अंदर ही आता है यह भी ऑक्नल देखो तो यहांपर वन पोर 1 तो यहां पे 31 को रितर है है वन्फोर रिपित हो रहा है मतलब हुँ हमारा चानल नंबर है ऑप्षिन डी हमारा इसा लिखता हुआ है और एक्विवेलेंट टू सेवन अपॉन नाइन ओके एक्विवेलेंट मतलब सेम तू सेम ही होना चाहिए तो आप देख सकते हैं यहां पर यह ओक्षन तो आएगा ही नहीं क्योंकि सेवन के टेबल में कहीं भी 17 आएगा ही नहीं और 119 बी 19 के टेबल मे नहीं आएगा तो आप्षण एक हो गया अभी मैं अगर सेवन को टू के साथ मल्टिप्लाय कर रहा हूं तो डिनोमिनेटर में भी 2 के साथ ही मल्टिप्लिकेशन होना चाहिए तो अगर नियूमेरेटर में 14 लिखा हुआ है तो यहां पर 57 आ रहा है विच इस रॉंग 57 जो ऑप्षण डी करेक्ट है ऑप्षण सी इसलिए करेक्ट नहीं है क्योंकि डिनोमिनेटर में 38 लिखा हुआ है तो इसलिए यहां पर यह ऑप्षण सी करेक्ट नहीं होगा प्षण नंबर थर्टीन चूज दी रैशनल नंबर विच डज नॉट लाए बिट्विन माइनस टू बाइटरी एंड माइनस वन अपॉन फाइट पहले तो क्वेशन देखके पता चल रहा है कि दोनों नेगेटिव नंबर है मतलब कोई भी पॉजिटिव नंबर आएगा ह तो क्वेशन सौल करने की ज़रूरत भी नहीं है इस वाले में सीधा ऑप्षण बी आएगा जो इन दोनों के बीच में नहीं आएगा क्यों यह दोनों नंबर नेगेटिव नंबर है और यहां पर ऑप्षण भी हमारा पॉजिटिव नंबर दो नेगेटिव नंबर की बीच में पॉसिबल नहीं है ठीक है तो क्वेशन नंबर थर्टीन में आंसर आजाएगा ऑप्षण बी उसके बाद लिखा हुआ है पाई इस तो स्टार्टिंग में बोजिया मैंने पहले में की पाई हमारा इर्रैशनल नंबर होता है तो 14 में आंसर होगा सी क्वेशन नंबर फि होगा या थो फिल नौन हुआ तो फिर नॉन सल्डूर्स होगा थो अगर अगर ंदर योट में प्राइम you know that alone यूत में करें आन Barry's केंम करीं होगा यहां पर हमारा नॉन प्रमीनेटींग कर विकहम में Tou तो ऑप्शन डी होगा यहां पर हमारा क्रेक्ट आंसर डेसिमल एक्सपंशन ऑफ रूट टू देन विच ओव द फॉलोइंग इस एंट इरेशनल नंबर फिर से यही कॉंसेप्ट कि अंडरूट में प्राइम नंबर अगर आपको दिखाए दे रहा है तो यह रहा ऑप्शन ए हमारा एंडरूट में फ्राइम नंबर दिखाए देजा है अंडरूट में यह 23 लिखाओ अई 23 इस प्राइम इंबर बाकी के सारे यहां पर लेस्ट नंबर हो जाएगा रूट कुट फ़ाइंग मत्तर फिप्टिं यह यह यहां पर टर्मिनेटिंटिं आंसर और यह लेंगे डिवाइजर होगा हमारा सेवन तो यहां पर रहे हैं सेवन टूजा पॉर्टीन अगर आप करोगे तो थ्री अभी सेवन के टेबल में थ्री नहीं आता है तो हमें पॉइंट लेना पर एगा तो पॉइंट लेने के बाद हम यहां पर सकते हैं सेवन पॉर्दा ट्वंटी एट होगा तो पॉइंट की वह जैसे मैंने 20 लिखा हुआ है तैवन टूजा पॉर्टी माइनस पॉर्टी में टो यह जाएगा 6.2 जैसे 60 दैन एक सेवन जा 56 तो यह होगा 4040 क्योंकि पॉइंट क्यों जैसे हम 40 लिख रहे हैं 75 35 40-35 40-35 40-35 यह होगा यहां पर 5 और पॉइंट क्यों जैसे 50 देन 7749 50-49 आएगा 1 फिर रमपुट करेंगे 0717 10-7 3-7-7-3 यह होगा 30 7-4-7-4-28 30-28 होगा 220 देन 7-2-14 तो यह हो जाएगा यहां पर 60 तो यह होगा 7-8-5-6 तो अगर आप यहां पर देखेंगे यह 20 के बाद सारे लाइन यहां से फिर से रिपीट हो रही है 20 के बाद की तो मतलब हमारा आंसर 428571 यहां तक की मेन आंसर है इसके बाद फिर से वहाई रिपीट होने वाला आए देख लाग यहां पर आप द्यान से देखोगे तो यह सारा का सारा नंबर फिर से रिपीट होने वाला है 428 यहां पर आ चुका है मतलब 2.428571 इन सब के उपर में बार लगा सकता हूं तो यह टोटल हो जाएंगे जो एक ब्लॉक में रिपीट होंगे फिर से वही ब्लॉक चालू हो गया देखो आप यहां पर 428 इसके बाद फिर से 571 यही नंबर आएंगा तो छेचे डिजिट के फॉर्म में यह पूरा का पूरा रिपीट होने वाला है तो क्वेशन नंबर 17 में आएगा ऑप्शन बी ओके देन विच आप पॉलॉइंग नंबर इस इर्रेशन नंबर अगें एक एक को हम यहां पर सिंप्रिफाइब कर देते हैं ताकि हमारा काम वीजी हो जाए तो अंडरूट फोर को अगर आप देखोगे तो अंडरूट फोर काम तू लिख सकते हैं अंडरूट नाइन काम लिख सुक्त वाइट वंज़ा एट यह वोगा फॉट है लेन एट फाइफ लेन एट फाइज अ फॉट्ती लेट है और फॉर को फॉर फॉर्टी फाइफ लेन अच्छा हम एसे डिवाइड नहीं करना है इसमा तू लिखें वन फॉर्फाइड यह अलग कर देंगे पहले हम एट को लिख देते हैं यांपर बन तू फाइस जीरो पाम ऐसा लिख सब्सक्राइब और एट कॉम अलग करेंगे पोर इंटू अगर हम डिवाइट करने बैठेंगे तो फिर यह पॉइंट कर आएगा कई बार ऐसा होता है कि डिवाइट करने से डाइडेक्ट आपको एक नंबर मि यहां पर कर रहा है अभी हमें पता है कि 625 वीवाइट का होता है अंडरूट रिखे और फोर का अंगरूट हो जाएगा तो यह सेकेंड का अंसर विरेशनल नंबर आ रहा है यह फस्ट वाइवार रेसिनल नंबर और अंडर एट को अगर हम सिंप्लिफाई करने बैठें तो तो यह होगा फोर टूसा एक तो फोर को हम बाहर निकाल सकते हैं यह होगा तू अंडरूट तो यह होगा हमारा इड्रेशनल नंबर ठीक है लेकिन एक बार हम ऑप्शन डी भी चेक कर लेंगे उप्शन डी में ऐसे लिखा हुआ है अंडरूट 24 है थे पहले हम बड़ा लिक देंगे यह में पता हिए अगर दो लिखा हं तो हम एक बड़ा अंडरूट लिख सकते हैं तो हम ऐसा कट कर सकते हैं 18 में आंसर आजाएगा option C okay question number 18 में आंसर आजाएगा option C then question number 19 the product of two irrational numbers ठीक है अगर हमारे पास दो irrational number है तो उनका product का answer क्या होगा तो एक example ले लेते हैं कि एक मेरे पास है root 2 और दूसरा नंबर में सेम ले रहा हूं अगर मैं इन दोनों का product करूंगा तो आपको पता है कि अगर दो same root वाले number आपस में product होगा तो root गायब हो जाता है तो आंसर आजाएगा तो ठीक है तो अगर मैं दो इर्रेशनल नंबर निकाल रहा हूं तो आंसर आ रहा है rational नंबर लेकिन यह हर बार साहीं नहीं होगा अभी मैं दो अलग अलग root वाले number ले रहा हूं जैसे कि root 2 and root 3 दोनों इर्रेशनल नंबर है अगर इन दोनों का मैं product निकालूंगा तो यह हो जाएगा टू इंटू 3 हो जाएगा रूट 6 अभी रूट 6 को हम ऐसे बाहर सिंपल फॉर्म में convert नहीं कर सकते हैं मतलब रूट 6 का वैसे मतलब ज्या होता है कि 2 इंटू 3 मतलब यह दोनों प्राइम नंबर है अंडर रूट में तो अगर अंडर रूट में प्राइम नंबर है तो यह प्रोड़क का अंसर इर्रैशनल भी आतकता है तो ऑप्शन दी हमारे यहां पर करेक्ट होगा सम्टाइम्स रैशनल एंड सम्टाइम्स एर्रैशनल ठीक है अच्छाल अब क्वेशन नंबर 20 वीच आप दर फॉलोइंग इसस्टू स्टेटमेंट अधा सम आप फू एरेशन होगा यहां तो एर्रैशनल होगा एवरी डियल नंबर इस आइडर रैशनल और एर्रैशनल तो यही ऑप्शन डी हमें करेक्ट लग रहा है ठीक है जैसे मना अभी बताया कि जो भी रियल नंबर समारे पास एक यहां तो फिर वह एरेशनल होगे हमने आगे वाले एक में श्टेंडर में पाइंसर 22 आपन सेवन लेते थे तो यह हमारा एप्रोक्सिमेट अंसर ताथ में अगर सिफ नंबर है और हमारे रिशन लॉन और और रहा फिंगा चाहां डूद्द लिखा होगा और तो यह फोगा ऑप्शिन नंबर दी पाइज पॉप्शनल एंड ट्वेंट वेच्ट विशंथ नंबर लाइंग बिटू टू एंड रूट थरी रूट टू और रूट तुर रूट-3 के बीच में हमें रैशनल नंबर पाइंड करना है तो इसकी एक ट्रीक है यहां पर में ए और प्रॉडक्स मतलब इन दोनों नमबर का अपसमें एडीशन कर देना है तो यह जो भी आंसर होगा वो क्या होगा रैश्नल नमबर ही होगा और वह इन दोनों नंबर के बीच में आएगा सिंपल सी बात है मैंने दोनों के बीच का सेंटर वैल्यू निकाल दिया है ठीक है अगर को ऐसा बोल रहा है कि टू एन थ्री के बीच में राइन करके बताओ तो आप लिखोंगे वन बाइटू ब्रैकेट में तू प्लस थ्री तो यह हो जाएगा देखोंगे तो यह होगा 2.5 तो आप देख सकते हो कि बीच में 2.5 आता है तो यह रैशनल नंबर ही है तो सीधा यह फॉर्मला ही हमें याद अग देना है कि वन बाइटू ए प्लस बी अभी यहां पर रूट वाला नंबर है तो भी यही फॉर्मला यूज करना है कि वन बा तो यही हमें ऑप्शन ऑप्शन ए दिखाई दे रहा है यहां पर करेक्ट टांसर ए प्लस बी डिवाइड बाइट तू ओके जब भी रैशनल नंबर अगर आपको फाइंड करना है तो आप यह ट्रिक यूज कर सकते हो दोनों रैशनल नंबर ले लो डिवाइड बाइड आ तो यह भी रैशनल होगा ऑप्शन वी अगर आप देखोगे तो टैन के बाद हंड्रेड के बास थाउजन थाउजन के बार तैन ताउजन हर बार नया नंबर आ रहा है आप्शन हमारे यहां पर करेक्ट होगा तो यहां पर लिखा है प्लॉइट एटीफाइफ इसके बाद repeating आएगा तो वह हमारा रैश्टनल नमबर को इसको मैं मुल्टिप्लाइब कर रहा हूं एक इरश्टनल नमबर के साथ अगर मुझे कोई भी रैसनल नमबर ले लिता हूं तो अगर हम इन दुनों का मुल्टिप्लाइब करेंगे तो आंसर हो जाएगा जैसे कि मैंने पहले को महीं बता दिया कि रैस्टनल नमबर मुल्टिप्लाइब में इरश्टनल नमबर तो फाइनल आंसर ऑल्वेज इरश्टनल नमबर आएगा ठीक है ट्वेंटीफोर में आंसर आएगा एक इसको हमें पी बाइक के ओपर लगा हुआ है मतलब हम यहां पे लिखेंगे कि एक इस इक वाल लग दिया तू को एक ही नमबर रिपीट हो रहा है तो हम टैन के साथ मुल्टिप्लाइब करेंगे दोनों जगह पर तो यह हो जाएगा तू जबुआएगा सबुआएगा 2.22 द्रुआट रॉट दूट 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 इसको में डाल दूगा एकवेशन वन सब्केसिन दूटस पिर हमारा प्रोसेस किया होता है एकवेशन को मैंनेस एककवेशन बन करेंगे लेप अन साइड हो जाएगा 10x-1x and right-hand side हो जाएगा 2.222 dot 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 minus 0.222 dot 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 ठीक है तो 10x-1x हो जाएगा 9x और यह 2- अगर आप यह करोगे रफ में तो आंसर आजाएगा 2 ठीक है पॉइंट के पीछे सारा नंबर कट हो जाएंगे आपको रफ में ट्राइक करना है ठीक है कई बार पॉइंट के बाद कुछ बैली बच जाती है एक्स का अंसर आड़ा है तो यहां पर हमारा option होगा option भी यहां पर करेक्ट आंसर है यहां पर 1.6 तो 1.6 बार को आपको कर देना है चलो कर देते हैं यहीं हम 1.66 के ओपर बाहर लगा हुआ इस बार तो इसका मतलब यह हुआ एक्स इस इक्वाल टू 1.666 दॉट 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 फिर से एक ही नंबर रिपीट हो रहा है तो हम लिखेंगे यहां पर 10 के साथ मुल्टिप्लाइब करेंगे दोनों जगह पर अभी आप ज एक्वेशन 1 यह होगा इक्वेशन 2 माइनस वन खरेंगे हं यहां पर सेम ही प्रॉसएस से हर बाग एक्वेशन 2-1 यहोगा 9 x- 16-1 अगर आप करोगे तो यह होगा शीप सारे इस नंबर यह आप कि पॉइंट के बाद जो भी सिक्सिक वह सब कुछ कट हो जाएगा तो नाइन इस इकोल टू फिफ्टीन आंसर आएगा एक्स का अंसर होगा फिफ्टीन डिवाइड बाइड बाइड फिफ्टीन डिवाइड बाइड नाइड तो यह ओप्षन हमें दिखाई दे रहा है ओके उप्षन ही नहीं है 15 डिवाइड बाइड नाइड फिफ्टीन डिवाइड बाइड नाइन अप्षन नहीं है लेकिन यहां पर अगर हम सिंप्टीन को सिम्प्लिफाइड करेंगे तो और थ्री ठीजा तो यह सुए तो अप्शन हो जाएगा था पाइड बाइड ती तो करना है अगर सिंप्लिफाइब करने के बाद भी नहीं आ रहा है तो फिर हम नंबर ट्वेंटी सेवन तो इसमें लिखा हुआ 0.54 तो इसको भी हम सिंप्लिफाइब कर देते हैं यहां कि 0.5454 के उपर बाहर लगा हुआ है तो हम ऐसा लिख सकते हैं कि executing equal to 0.5454 ini यहां पर दोनुमडर टो रहुँत है एक नंबर य्चान के साथ मॉल्टिफ्लाइब करना अगर प्फूर 10 के साथ मुल्टिप्लाइब करना है अब जैसे ही आप 100 के साथ multiply करोगे तो आपका decimal point to decimal point आगे चला जाएगा तो यह हो जाएगा 54.54 ठीक है और एक बार 54 में लिख देता हूं कुछ कि यह नॉन टर्मिनेटिंग नंबर है आगर रिपीट होने ही वाला है ठीक है हर बार आपको यह ध्यान रखना कि पॉइंट के बाद लिखें तो उपर भी पॉइंट के बाद चार्ड नंबर होने चाहिए ताकि जब आप सब्सक्रेक्शन करो तब आपका काम कीजी हो जाए तो यह हम भाई करेंगे को मानेस को एक्क्वेशन वण यह हमारा एकक्वेशन को यह हमारा एकक्वेशन हुआ ठीक है तो लेटेंट साइट तो आन्सर हीजिए राइट एन साइड हम सब्सक्रेक्शन कर लेता है कि 54.54 माइनस 0.5454 तो यह 4-405-500 पॉइंट नीच आगया 54-0 परोगे तो यह आंसर हो जाएगा 54 तो आंसर आ रहा है 99 X is एकोवल कि 24 99 x is equal to 54 x आँसर आ एक 54 अपॉन 99 ओके ऑप्शन देख लेते हैं अगर और आपिशन में नहीं है तो पहले हम ऑफ हम आपके 54 जाए करेंगे ओके 54 अपॉन 99 तो अप्शन नहीं दिखा देरा तो पहले हम सिंप्लिफाई च्राय करेंगे अगर सिंप्लिफाई में भी आंसर नहीं आ रहा है तो फिर हम लिख देंगे नन आप देश तो 119 जा 99 और 69 जा होता है 5499 कर तो आंसर आ रहा है सिंप्लिफाई कर नहीं आ रहा है तो यह सेम है क्वेशन नंबर 28-29 जो भी ओनलाइन यह वीडियो देख रहे हैं आपको कमेंट में आंसर बताने क्वेशन नंबर 30 अगर आप यहां पर देखोगे तो इसमें भी और एक कॉंसर्प यूज होने वाला है कि अगर आप जैसे आगे हमने देखा कि दो नंबर है अगर पास दो दो नंबर है एंग अगर इन दोनों के बीच में अगर मुझे मेन को और मुझे रिक्त करना है और मुझे राशेवन करना है तो मैं क्या करूंगा और अ जया और रृप्ले सभी में मिरे दो फी कर दूंग ऑंग peng नबर लेकिन अगर मुझे यहांपय डोंबर से मेरे पास अगर इन दोंओ के भीच मुझे प्रीमजे य्रैशनल सुबरत चाहिए तो इसकी बी एक ट्रिक है आपको सम्प्ली क्या किना एक बड़ा ऊंडरूट की की तान दालनी है जो भी नंबर आपको दिये हैं उन्सका और प्रोड़क करके लिख दो क्या बोला मैंने कि अगर ए और बीके बीच में अगर आपको ए रैशनल नंबर पाइंड करने का क्वेशन आ रहा है कोई भी नंबर हो सकते हैं यह और भी यह खुद यह खुद भी रैशनल भी हो सकते हैं कि रूट टू और रूट थी ऐसा कोई में लिखना चाहें तो आपको पता है कि अगर अ उसको है लख सकते हो कि रूट सिक्स जो बाहर का अंडर उटे स्कों मैं लिख दूंगा ओल रेस टुए उन उपान टू और यह जो अंदर वन आपन का अंदर भी यह जो लिखा हुए इसको भी मैं इसा लिख सकता हूं वन तो आंसर आपका हो जाएगा इसा भी कुश्चन आ सकता है तो सिंपली हमें करना क्या है जो भी दो नंबर अगर हमें बोलें कि इन दो नंबर के बीच में एक ही रैशनल नंबर चाहिए तो आप पटा-पट ऐसा कर सकते हो कि दोनों को मल्किप्लाइ कर दो और फिर एक अंडर को प्लस करके डिवाइड बाइटू पर दो अगर एक रैशनल नंबर पूछा है तो होल अंडरूट में एंटू बी करके आपको लिख देना है यह कोई भी नंबर हो सकते हैं कि क्वेशन नंबर फाई और थर्टी में फाई और सिक्स दिवन है एका आंसर पाई बीका आंसर से तो मैंने क्या बोला आपको अंडरूट करके आपको दोनों नंबर लिख देने तो यहां पे अंडरूट में पाई इनकु सिक्स करके लिख दिया हुआ है तो यह होगा हमारा और छिक्स को भी हम प्राइम नंबर की फॉर में लिखना चाहिए तो ऐसा लिख सकते हैं टू तो आप क्या करोगे इन दोनों को भी यही कॉंसेट यूज करके आप फाइनल आंसर लिख सकते हो कि यह चीज़ दियान रखने हैं कि अगर एक्समान में लिखना है तो आप लिख सकते हो तो यहां पर थर्टी वन में आंसर आएगा ओप्शन बी ठीक है ओके इसेम प्वेशन आ रहा है थर्टी टू एक इर्टी टू नमबर निकालना है वन बाइ सेवन और तू बाइ सेवन के बीच में तो यह हो जाएगा यह जाएगा भी हमें एक ही चीज़ करना है अंडरू लिखना है एंटू बी लिख देना है तो वन ब पॉइंट थ्री के ऊपर बाहर लगा हुआ है पॉइंट फॉर के ऊपर भी बाहर लगा हुआ है तो यह जो मैं अभी वीडियो बना रहा हूं यह हमारा पार्ट वन रहेगा इसमें मैं 40 mcqs करने वाला हूं और पार्ट टू हमारा इसी का वीडियो का पार्ट तू आएगा जिसने हम 35 mcqs और करेंगे तो टोटल हमारे चैप्टर वन के 75 mcqs के हमने प्रैक्टिस कर लिए चैप्टर वन के लिए ओके तो क्वेशन नमबर 33 में 0.3 के उपर बाहर लगा हुआ है 0.3 के उपर बाहर तो अगर इसका हम फटा-फट पहले सेंप्लिफाई कर लें तो 0.33 333.3 डॉट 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 एक नमबर रिपीट होड़ा है मतलब 10 के साथ मल्टिप्लाइ करना है तो यह 0.1 प्लेस आगे चला जाएगा तो यह हो जाएगा 3.333 डॉट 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 एक्वेशन दो दोनों का अगर आप माइनस टो सिछ हो जाएगा 9 Cash deelen grade three इसका रा रहा है बाए 9 यह सो सेंपलिफाई करोगे तो सब्सक्राइगा ऐन से ऐगा उन को एसे हमें 0.4 को भी करना है छिरो पॉइंट 4 का बात खाता है और सौ यह की नमबर रिपीट हो रहा तो पॉइंट फिर से एक प्लेस आगे चला जाएगा 4.444 डोट डोट ठीक है सेम टूप सेम चीस इसमें भी एक्वेशन वन एक्वेशन टू एक्वेशन टू माइनस एक्वेशन वन परेंगे तो लेफ्ट हैं साथ होगा नाइन एक्वेशन राइट हैं साथ अगर आप पॉइंट पॉर का बार इन दुनों का सम फाइंड करना है तो मैं अभी इस वाले क्वेशन में 3 by 9 ही लेने वाला हूं क्योंकि 1 by 3 लेने से कोई फाइदा नहीं है क्योंकि मुझे फिर से लेना ही परेगा तो पहले से यह ले रहें 3 by 9 यह तो यह होगा अमारां ऑप्षन ऊप्षन भी होगा हमारे यहां पर क्रेक्ट नंसर नंबर 33 में और यह तब आ करना यह जो भी यह आपे लाइव देख रहे हैं तो यह त्राइक करना है और आपको आंसर बताना है कमेंट में आपको वहाँ पर रिप्लाइ कर दूंगा क्वेशन नंबर 35 विच आप फॉलोइंग इस दी वैल्यू ऑप अंडरूट 11 माइनस अंडरूट 7 और दूसरा ब्रेकेट भी अंडरूट 11 प्लस अंडरूट 7 ओके तो मैं यहां पर सॉल कर रहा हूं एक ब्रेकेट लिख लिखा हुआ है अंडरूट 11 माइनस अंडरूट 7 दूसरा ब्रेकेट लिखा हुआ है अंडरूट 11 प्लस अंडरूट 7 अभी एक चीज़ पता है हमें च्छोटे च्नाडर में हमने एक आइडेंटिटी देखी हुए ए माइनस भी ए प्लस भी तो आंसर हो जाएगा एस्क्व इंकतम सिन प्लस म連is का डिफरेंस होना चाहिए तो यहां पर भी फ्लस मैनेस का डिफरेंस सहुं एका स्क्वखर और माइनस ud सट एंदरुप 11 रहे कि माइन पर प्रोट का लिम तो यह हो जाएगा आपको पता है कि आगर आप जब भी स्कतल रूलप नकोंगे तो यह सब्सक्ण के लिए हुअख स्कुरा एक सट हो जाएगा तो आंसर होगा 11 माइन वह यहां पर भी यह स्क्वेर रूट और यह स्क्वेर आपस में कट हो जाएगा 11-7 तो आंसर हो जाएगा फूर तो यह होगा option हमारा भी 35 में आंसर आ रहा है option बी क्वेशन नमबर 36 सेम क्वेशन है फिर साम यहां पर सिंप्लिकाई करेंगे question ऐसा लिखा हुआ है माइनस टू माइनस रूट 3 माइनस टू प्लस रूट 3 ओके सेम यहीं पर भी वही आइडेंटिटी लगेगी यहां पर हम यहां पर साइन होगी माइनस की साइन और हम लिखेंगे रूट 3 का मासट भी आप की पी नेगेटिव नंबर का करोगे तो आंशर हो जाएगा इसा नहीं दिखा हुआ और हमारा आंसर नहीं होता है तो आप्शन और डीबी कट हो गया और यहां पर यहां पर रहेगा करेक्ट आंसर पॉजिटिव अंसर एंड रैशनल नंबर ठीक है तो यह होगा अब हमारा थाटी सेवन अगर हम देखेंगे सेम इसमें भी हमें सिंप्रिफाइ करना तो यहीं पर मैं स्टार्ट कर रहा हूं सिक्स प्लस अंडर रूट 27 माइनस अभी मैं माइनस अंदर डे यह दे रहा हूं यहां पर यह माइनस बार लिखावाई यह माइनस दोनों को लगेगा तो यह होगा माइनस थ्री माइनस अंडर रूट थ्री प्लस कि यहां पर रफ कर देते हैं हैंग प्लस 1 रॉट थ्री ओके पहले तो अ सारे रूट वाले नंबर सेम करने क्यूक्य हमें पता है कि अगर रूट थ्रीं होगा तो यह प्लस माइनस कर सकते हो तो ही वह लाइक टंप्स होग यहां पर एंडरो 27 लिखा हुए अंडर त्सदी लेकिन अगर इसको मैं सेंप्लिफाय कर दो वन माइनस टू अंडर उट थरी तो अगर आप देखोगे थी अंडर उट थी माइनस वन अंडर उट थरी चलँ तो फेले तो यह नमबर को प्लस कर रहे हैं प्लस माइनस जो भी हो रहा है यांपे चलो थोरा कलर हम चेंज करते हैं यहां पर मैं लिख रहा हूं सेक्स माइनस थ्री ओगा थ्री थी प्लस वन तो नॉर्मल नंबर में आंसर आरा है फोर नॉर्मल नंबर के अलावा यहां पे हो रहा है थी अन्डर रूट थ्री माइनस रूट ठीशेय तो अगर आप यहां पे द्यान से देखोगे तो फोर ट्री त्री माइनस वन रूट थ्री तो मैंने यह सिखाया हुआ है कि क्या होता है कि अगर रूट 3 दोनों में इयो तो यह तो ले सस्यां कर सकते हैं तो यहां पर 3-1 ऑच्छेक करना है थिया माइनस 14 अजड़न कर सकते हैं थ्री ऑड्रूर दोन में रूट 3 कॉमन है तो कॉमन ले लिया बाहर 3-1 हो जाएगा टू अंडर रूट 3 और माइनस चू अंडर रूट 3 दोनों आपस में कट हो जाएगा तो आंसर आएगा फोर ठीक है लेकिन हम यहां पे फोर आंसर नहीं गिवन है हमें एक से ऑप्शन गिवन है पॉजिटिव है या नेगेटिव है तो यह हमारा आंसर पॉजिटिव आ रहा है तो ऑप्शन चीओ और और ऑप्शन बी तो एशे ही कट हो जाएंगे और फोर आंसर हमारा रैशनल है तो इसमें भी ऑप्शन भी होगा अमारा करेक्ट अंसर ठीक है ऐसे सबसे पहले चीज़ मैं जो नॉर्मल नंबर उसको आपस में डिवाइट करोगे तो यह हो जाएगा यहां पर लिख रहा हूं दोनों एक बड़ा लिक सकते हैं अगर ट्रुट लिखा हूँ दो इसमें ऐसा लिख सकता हूं कि यह हो जाएगा 25 तो फाइनल अंसर डिनोमिनेटर में कुछ बच नहीं है इनुमरेटर में बच रहा है तो यहां पर पाइए यहां पर हो जाएगा कि यह पूशन नमबर थर्टी एट में होगा हमारा ओप्शन सी करेक्ट आंसर देन कोशन नमबर थर्टी नाइन ओक्ति मैं यहां पर स्टाइड में कर देते हैं चलो अंडरूट अंडरूट 20 एन्टु अंडरोट 5 विस्टा है कि अंडरूट अंटरूटव ओ तो उम अ अधको सकते एक बाड़ा अंडरूट और आपसम आंद largo सक्कूझाच हमारा तो पार्ट वन हमारा यहां पर खतम होगा एक लास्ट क्वेशन हम कल लेंगे उसके बाद पार्ट वन हमारा खट तो क्वेशन ऐसा है पहले जो नॉर्मल नंबर है मतलब जो रूट वाले नहीं है उसको सिंप्लिपाई कर जो तो यह हो जाएगा पूर तो अभी आंसर ऐसा है कि वन अपॉन त्री मॉल्टिप्लिकेशन में एक बड़ा अंडरूट डाल देते हैं 12 डिवाइड बाई 27 ओके वन बाई 3 अल्रेडी बाई है मल्टिप्लिकेशन में यह अंडरूट ट्वैल को ऐसा लिख सकते हैं और 27 लिख सकते हैं नाइन इंटू 3 जान बुझके आपको ऐसे नंबर लिखने हैं जिसका स्क्वार रूट आपको पता है जैसे मैंने यहां पर 12 को सिक्स टूज़ा नहीं लिखा है मैंने यहा यहां पर पहले जो का टोड़ा है उसका हम कर देंगे कर दिया है यहां पर तो वन बाइ-3 एंटू अन्डरूट फॉर का अंसर होगा टू तो नूमरेटर में आंसर आ रहा है तो अन्डरूट नाइन का अंसर होगा तरी तो डिनोमेनेटर में आधर आज़ा अब यह दो आरे सगरवाल के हमने 40 क्वेशन्स कर लिए एंसी की उसके जो आपकी टाउंबर्ण की एक्जाम में आने वाले हैं तो यह वीडियो आपको बहुत ही हेल्फफुल रहेगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज आपने फ्रेंग्स के साथ शेर कीजिए कर लिए हैं जो बहुत ही इंपॉर्टन्ट है सबसे ज्यादा वेटेज चैप्टा नंबर वन का है ठीक है आठ मार्स का आएगा एंसी तो आने वाले हैं चैप्टा नंबर वन से तो आपके यह रेफरेंस बुक के एंसी आपके सॉल हुए होने चाहिए तो यह वीडियो हम यहीं पर एंड करेंगे यह रहेगा पार्ट वन हमारा आखरवल का टोटल सेवंटीफाइट कूश्टन है यहां से तो अरे सेमें से तो सो ब्सक्राइब हैं अर्ग लुए ने जो कूश्टन में आंपको बोला है कि वहां पे आप खुद है की और कमेंट में सर्थी ताकि मै में आपे आपको रिप्लाइ कर सकूँ तो मैंने में इस प्रशान एंड साइनिंग और यह वीडियों में पर एंड कर रहे हैं ओके बाइब